Hello friend, C G P S C handwritten notes के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चलिए क्लास स्टार्ट हो चुका है। आप सभी को पता है कि ये क्लास आपकी सहायक शिक्षक, शिक्षक और सी जी टेट इन तीनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। आप सभी को पता है कि हमारे द्वारा केवल और केवल वही चीज़ें आपको करवाई जा रही है जो आपको सिलेक्शन के लिए तय करे, ठीक है। सिलेक्शन के लिए आपको जो भी रास्ता है वहाँ तक हमारा पहुँचाना हमारा काम है। तो आप सभी को पता है कि हमारे द्वारा केवल वही चीज़ों को करवाई जा रही है जो आपके सिलेबस के टू द पॉइंट हो। इसी के अंदर सामाजिक अध्ययन की लगातार क्लासेस हम लोग दे रहे हैं। ये क्लास नंबर दसवां है, ठीक है। तो एक से लेकर अगर आप नौ तक क्लास नहीं देखें तो प्लेलिस्ट में अपलोड है, क्लास वन से लेकर क्लास टेन तक, उसको देख लीजिएगा, ठीक है। आज हम लोग करेंगे इकाई नंबर चार आपके सिलेबस का भक्ति और सूफी आंदोलन का क्लास नंबर दूसरा। कल की क्लास अगर आप लोग ने नहीं देखा तो इस क्लास नंबर पहला भी देख लीजिएगा, ठीक है। आज क्लास नंबर दूसरा उसी के आगे कवर करेंगे, उससे पहले एक बार रिवाइज कर लेते हैं कल क्या क्या पढ़े थे, ठीक है। और जिन लोग भी अभी तक हमारे बैच से नहीं जुड़े हैं, अभी भी समय है, सी जी टेट भी आप दिला रहे हैं तो भी आप हमारा बैच ज्वाइन कीजिए। आपके सी जी टेट से पहले एक बार दोनों बैच में आप रहेंगे तो सिलेबस कवर हो जाएगा, ठीक है। तो निष्फिक्र होकर तुरंत ज्वाइन करें, एक एक दिन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक। लास्ट में वही चीज़ बोलूँगा, बार बार पछतावे से बेहतर इस बार जी जान लगा के तैयारी कर लीजिए। वैकेंसी जब भी आए कोई टेंशन मत लीजिए, क्योंकि हमारा तो तैयारी आज से लेकर जब तक पेपर है तब तक का रहेगा, ठीक है। तो लगातार कंटिन्यूटी अगर आप चाहते हैं छत्तीसगढ़ के सबसे बड़े प्लेटफॉर्म पे अपना आकलन करना, तो वो केवल और केवल हमारा ही है, ठीक है। पिछले बार पच्चीस सौ स्टूडेंट थे जिसमें दो सौ प्लस चयन हुआ था, ठीक है। तो जिनको भी रजिस्ट्रेशन कराना होगा ये नंबर है हमारा पचहत्तर तिरासी छियासी चौवालीस इकसठ, इसमें कॉल कर लीजिए या व्हाट्सअप में मैसेज कर दीजिए, आपको पूरा डिटेल भेजेंगे, ठीक है। और डेमो में दिला के तुरंत ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। चलिएगा आगे बढ़ते हैं, क्लास स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले सिलेबस पे जाते हैं, आपको सिलेबस दिखा के मैं तैयारी करवाता हूं ताकि आपको टू द पॉइंट सिलेबस में, क्योंकि यूट्यूब में वीडियो तो बहुत सारे हैं, क्लासेस बहुत सारे हैं, लेकिन उन लोग लेवल पर मेंटेन नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। क्योंकि आपका लेवल छत्तीसगढ़ शिक्षक भर्ती लेवल पर, छत्तीसगढ़ सी जी टेट लेवल पे है, ठीक है। अभी हम लोग इकाई नंबर चार कर रहे हैं, भक्ति और सूफी आंदोलन। आपके सिलेबस में है, सी जी टेट में भी है, शिक्षक भर्ती में भी है, और आपके सहायक शिक्षक अंतर्गत आपके सामान्य ज्ञान में भी आ जाता है, ठीक है। तो सभी में पढ़ना है इसको, तीनों में। तो चलेगा, कल हम लोग ने चालू किया था, उसी को आगे बढ़ाएंगे। और जिन लोग भी बैच नहीं ज्वाइन किया देख लीजिएगा, सहायक शिक्षक सिक्स नाइन्टी नाइन, शिक्षक सेवन नाइन्टी नाइन और सहायक शिक्षक शिक्षक दोनों बारह नाइन्टी नाइन, ठीक है। चलिए, तो आपको पता है कि हम लोग धार्मिक आंदोलन शुरू किए थे। कब से ये शुरुआत हुआ था? मध्यकाल के दौरान चला था। इतिहास को तीन भागों में बांटा है, कल मैं समझाया आपको, प्राचीन काल, मध्यकाल और आपका आधुनिक काल। तो मध्यकाल में आपको पता है कि मुस्लिम शासकों का सबसे ज़्यादा वर्चस्व था भारत में, तो कहीं ना कहीं जो हिंदू धर्म थे वो एक विलुप्त होने के कगार पे थे। उसी को ऊपर उठाने के लिए, उसी को जागृत करने के लिए ये धार्मिक आंदोलन शुरुआत हुआ था। कहाँ से शुरुआत हुआ था? दक्षिण भारत से शुरुआत हुआ था। किसने चालू किया था? तो आपको बताया हूँ कि शंकराचार्य ने चालू किया था, ठीक है। फिर धीरे धीरे फैलने लगे, तो फैलने लगे तो इनमें भक्ति आंदोलन को कौन कौन फैलाए, कौन कौन संत, उन सभी संतों के बारे में पढ़ना है। ओवरऑल पूछता है भक्ति आंदोलन कब चला, तो सातवीं से बारहवीं शताब्दी के बीच चला था, ठीक है। और इसके मेन प्रचारक कौन थे, तो शंकराचार्य थे, ठीक। इसको हिंदुओं का सुधारवादी आंदोलन भी कहा जाता था। हम लोग ने कल पढ़ चुका है, इसलिए अभी केवल रिवाइज करें दो मिनट में। फिर पहला हम लोग शंकराचार्य के बारे में देखें, क्योंकि इन्होंने शुरुआत किया था, तो इनका जन्म कब हुआ, कहाँ हुआ था, ये पढ़े हम लोग। मालाबार केरल में हुआ था, ठीक है, कालदी में, ठीक, सात सौ अट्ठासी ईस्वी में। इन्हें प्रच्छन्न बौद्ध भी कहा जाता था। शून्यवाद का प्रभाव था इनके पर, ठीक है। निर्गुण ब्रह्म की उपासना करते थे, अद्वैतवाद दर्शन दिए थे। ये चार चीज़ें एक हर नाम में आपको याद करना है कि इन्होंने इनको और क्या कहा जाता था, ये किनसे प्रभावित थे और किसने उप, किनकी उपासना करते थे और कौन से दर्शन का प्रतिपादन किया। ये चार चीज़ें आपके सबके नाम में याद होने चाहिए, ठीक है। तो कल का मैं इसको याद करवा दिया था आपको अच्छे से। उसका ये इंपॉर्टेंट याद रखना बोला था आपको इन चारों को, ठीक है। शंकराचार्य ने कहाँ कहाँ ज्योतिपीठ स्थापित किया? बद्रीनाथ में ज्योतिपीठ, द्वारिका में शारदा पीठ, पुरी में गोवर्धन पीठ, मैसूर में श्रृंगेरी पीठ, ठीक है। इन चारों की स्थापना शंकराचार्य के द्वारा की गई है। आगे देखेंगे रामानुजाचार्य के बारे में पढ़े थे हम लोग ने। रामानुजाचार्य का जन्म कहाँ हुआ था? त्रिपुटी नामक स्थान पे। वे सगुण ईश्वर में विश्वास करते थे, ठीक है। और इन्होंने क्या विशिष्ट द्वैतवाद प्रतिपादित किया था, ये याद रखिए, विशिष्ट द्वैतवाद, रामानुजाचार्य का विशिष्ट द्वैतवाद है। ये दोनों चीज़ें आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। आगे देखते हैं इनके गुरु कौन थे, तो यादव प्रकाश और यामुनी मुनि से इन्होंने शिक्षा प्राप्त की थी, ठीक। चलिए फिर निम्बाक का देखे थे, निम्बाक को याद करने के लिए बोला था नींबू याद कीजिएगा। आप नींबू को निचोड़ते हो, दो बार निचोड़ते हो, एक बार मन नहीं भरता और जोर से नहीं बोलते हो, ठीक है। तो दो बार का याद रखिए द्वैता द्वैत, ठीक है। इन्होंने किसका प्रतिपादन किया, तो द्वैता द्वैतवाद का दर्शन का प्रतिपादन किया निम्बाक, ठीक है। इन्हें शंकर का अवतार माना जाता था, पूछ सकता है किस भक्ति आंदोलन संत को शंकर का अवतार माना जाता है, निम्बाक को, ठीक है। ये पढ़ा चुका था। राधा कृष्ण के उपासक थे, ये भी याद रखिएगा बोला था। चलिए आगे देखते हैं। फिर माधवाचार्य के बारे में पढ़े थे कल आप लोगों ने। इन्हें द्वैतवाद दर्शन का प्रतिपादन, देखिए एक बार है निम्बाक में दो बार पढ़े द्वैत द्वैतवाद, ठीक है, इसमें एक बार है द्वैतवाद, ठीक। वे आत्मा और परमात्मा को अलग अलग मानते थे, तो ये पूछ सकते हैं, ध्यान रखिएगा। ऐसे कौन से आ, भक्ति आंदोलन संत थे जो आत्मा परमात्मा को अलग मानते थे, तो माधवाचार्य मानते थे। ये लक्ष्मी नारायण के उपासक थे, ठीक है। चलेगा, नामदेव के बारे में पढ़े हम लोग ने। नामदेव के बारे में भी आपको कल बता दिया था कि नामदेव के बारे में याद रखिए, वारकरी संप्रदाय के रूप में प्रसिद्ध विचारधारा की गौरवशाली परंपरा की स्थापना में इनका प्रमुख योगदान है। इनके गुरु का नाम थे ज्ञानेश्वर थे। ये पहले ऐसे संत थे नामदेव जो इस्लाम से प्रभावित थे। कल भी मैं बोला था ये इंपॉर्टेंट है। कौन से भक्ति आंदोलन संत जो इस्लाम से अत्यधिक प्रभावित थे करके पूछेगा, तो याद रखिएगा नामदेव। इन्होंने भक्ति परत मराठी गीतों की रचना की जो अभंगों के रूप में प्रसिद्ध है। तो ऐसे कौन से भक्ति आंदोलन संत थे जो मराठी गीतों की रचना की और जो अभंगों के रूप में प्रसिद्ध है बोलेगा, तो याद रखिएगा नामदेव, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। कल पढ़े थे और हम लोग ने वल्लभाचार्य के बारे में भी पढ़ लिया था।
ठीक है, इनके पिता कौन थे? लक्ष्मण भट्ट थे, तेलंगाना के एक ब्राह्मण थे। ठीक है, जब ये काशी यात्रा पे गए थे तब वल्लभाचार्य का जन्म हुआ था। ठीक, इन्होंने क्या दिया? शुद्ध द्वैतवाद, वल्लभाचार्य, वल्लभाचार्य नाम से याद रखिएगा, शुद्ध द्वैतवाद। ठीक है, एकदम शुद्ध की बात किया, शुद्ध द्वैतवाद सिद्धांत दिया है। ये वैष्णव संप्रदाय के अंदर कृष्ण भक्ति शाखा के प्रमुख संत थे। तो पहला आपको याद रखना, इनके पिता लक्ष्मण भट्ट थे, जन्म तेलंगाना में हुआ था। ठीक है, जब वो काशी की यात्रा गए थे। इन्होंने शुद्ध द्वैतवाद सिद्धांत का प्रतिपादन किया, कृष्ण भक्ति शाखा के प्रमुख संत थे। ठीक है, और इनको दो रचना है याद रखिएगा, धार्मिक ग्रंथ लिखा है इन्होंने, सुबोधिनी और दूसरा सिद्धांत रहस्य। ये दोनों ग्रंथ का नाम याद रखिएगा, वल्लभाचार्य की है सुबोधिनी और सिद्धांत रहस्य। ठीक है, और इनके पुत्र थे विट्ठलनाथ ने कृष्ण भक्ति को और अधिक लोकप्रिय बनाया। तो ये वल्लभाचार्य के पुत्र थे विट्ठलनाथ, इन्होंने इन्हीं के जो आगे बढ़ाया। ठीक है, अकबर ने उन्हें गोकुल और जैतपुरा की जागीरें प्रदान की। औरंगजेब के समय श्रीनाथ जी की मूर्ति को उदय पर पहुंचा दिया, जहां से नाथ द्वार के नाम से विख्यात हुए। बस इतने याद था। आगे आप लोग याद रखिएगा रामानंद के बारे में, ये भी इंपॉर्टेंट है, यहीं तक करवाए थे कल, सात आप लोग को बोला था, नोट्स बना लीजिएगा अच्छे से, इसको रिवाइज करके आइएगा। तो आप लोग को मेरे को उम्मीद है आप लोग पढ़ के आए होंगे, नोट्स बना लिए होंगे। अगला देखते हैं रामानंद। रामानंद क्या थे? ये रामानुज के शिष्य थे बताया था। इनका जन्म प्रयाग इलाहाबाद में हुआ था। सीताराम की भक्ति पर बल दिया इन्होंने, किस पर, किस भक, किसके भक्ति पर बल दिया? तो याद रखेंगे सीताराम की भक्ति पर बल दिया था। इन्होंने सभी जाति, सभी स्त्री पुरुष को समान स्थान दिया। भक्ति आंदोलन को दक्षिण भारत से उत्तर भारत लाए थे। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। आप सभी को बताऊं, जब भी आप पढ़ते रहते हैं आपके दिमाग में पढ़ते पढ़ते क्लिक होना चाहिए, क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं और उसको इंपॉर्टेंट अपने दिमाग में बैठा लिया करें। कल भी मैं ये चीज़ बोला था, ठीक है। तो चलेगा, ध्यान रखिएगा, उत्तर भारत से दक्षिण भारत जो भक्ति आंदोलन को कौन लेके आए थे? रामानंद लेके आए थे। उनके बारह शिष्य थे, जिनमें मेन प्रसिद्ध कौन है बारह में? तो धन्ना जाट थे, सेनदास नाई थे, रविदास, ठीक है, रैदास भी बोलते हैं जो चमार जाति के थे, कबीर जुलाहा थे ये, ठीक है, ये प्रमुख थे जो बारह शिष्य थे। उनमें से संत रामादास भक्ति के निर्गुण और सगुण दोनों के रूपों में विश्वास करते थे। ये इंपॉर्टेंट है। ऐसे कौन से भक्ति आंदोलन के संत हैं जो सगुण और निर्गुण दोनों में विश्वास करते थे? तो कौन थे? रामानंद थे। उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन के प्रसार का श्रेय रामानंद को ही जाता है। तो दक्षिण भारत में आपको पता है शंकराचार्य ने शुरुआत किया था, फिर दक्षिण भारत से धीरे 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 फैलते फैलते वो उत्तर भारत तक पहुंचा। तो लास्ट में दक्षिण से उत्तर कौन लेके गए? रामानंद लेके गए हैं, याद रखिएगा इस बात को। चलेगा, अब आगे कंटिन्यू करते हैं कबीर, ठीक है, यहाँ तक तो कल पढ़ लिए थे, आज नया पढ़ रहे हैं, ठीक है, कबीर से। फिर से नोट्स बनाइएगा, आठवें नंबर है कबीर हमारे, ठीक है। मैं उन सभी संतों को, उन सभी पॉइंटों को कवर कर रहा हूँ जो आपके एग्जाम के लिए छत्तीसगढ़ शिक्षक भर्ती लेवल, सीजी टेट लेवल पे कवर करेगा, ठीक है। तो इसको ध्यान रखिएगा, छत्तीसगढ़ जो सीजी टेट के लिए दे रहे हैं वो बहुत ध्यान से देखिए।
चलेगा। और साइंस की क्लास भी एक दो दिन में हो सकता है कल से शुरुआत हो जाए, ठीक है। अल्टरनेट करके लेने की कोशिश करूँगा मैं, आ, उसका भी नोट्स तैयार करवा रहे हैं, कलेक्शन करवा रहे हैं बहुत शानदार तरीके से, ताकि आपका कवर हो जाए। चलिए कबीर के बारे में पढ़ लेते हैं। वे सिकंदर लोदी के समकालीन थे। याद रखिएगा, ये पूछता है कि कबीर किसके समकालीन थे, चार दे देगा आपको, ठीक है, अकबर, बीरबल, सिकंदर लोदी। तो याद रखिएगा सिकंदर लोदी के समकालीन थे कबीर। इन्होंने हिंदू और मुसलमानों को निकट लाने का प्रयत्न किया। तो किन्होंने, किस भक्ति आंदोलन संत ने हिंदू और मुसलमानों को निकट लाने का प्रयास किया था? तो कबीर ने। कबीर ने भक्ति को ही मोक्ष प्राप्ति का मार्ग बताया था। तो किसने भक्ति को मोक्ष प्राप्ति का मार्ग बताया था? तो याद रखिएगा कबीर ने भक्ति को मोक्ष प्राप्ति का मार्ग बताया था। उनके दोहों का संकलन बीजक में संग्रहित है। तो आप सभी को पता है कि बीजक किसकी रचना है? बीजक, साखी, शब्द रमैनी, ये सब पढ़ते हैं ना, साखी, शब्द रमैनी, बीजक, ठीक है, ये सब कबीर की रचना है। तो बीजक में उन्होंने जितने दोहे हैं उन सभी को संकलन किया गया है, जिसका संकलन भोगदास ने किया है। तो ये पूछता है जो कबीर के दोहे हैं जिनका संकलन बीजक में किया गया है वो उनका संकलन किनके द्वारा किया गया है? तो भोगदास, ये नाम याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है भोगदास, ठीक है। कबीर के गुरु स्वामी रामानंद थे। याद रखेंगे कबीर के गुरु कौन थे? तो स्वामी रामानंद थे। कबीर व धर्मदास के बीच संवादों का संकलन अमर मूल में है। अब देखिएगा कबीर के गुरु कौन थे? रामानंद थे, याद रखिएगा रामानंद के शिष्य थे कबीर। अब धर्मदास थे जो आपके गुरु घासीदास वाले धर्मदास थे। कबीर और धर्मदास के बीच हुए संवादों का संकलन अमर मूल में है। उनकी मृत्यु मगहर संत कबीर नगर उत्तर प्रदेश में हुई थी। तो ये भी पूछता है कबीरदास की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो मगध मगहर संत कबीर नगर उत्तर प्रदेश में हुई थी, ठीक है। तो ये इतना आपको याद रखना है कबीर के बारे में। अब आके गुरु नानक के बारे में भी देख लेते हैं, एक सेकंड ध्यान दीजिए, ठीक है। चलिए गुरु नानक के बारे में भी देखना है। गुरु नानक, इनका जन्म हुआ था चौदह सौ सिक्सटी नाइन से पंद्रह थर्ट पंद्रह सौ अड़तीस ईस्वी, ठीक है। डेट याद नहीं करना है, बस याद रखिएगा चौदह सौ, ठीक है, सिक्सटी नाइन। गुरु नानक जी के बारे में क्या क्या इंपॉर्टेंट है, कहाँ से क्वेश्चन बनते हैं उसको कवर करते हैं। गुरु नानक जी का जन्म लाहौर में तलवंडी, वर्तमान में ननकाना बोला जाता है, नामक स्थान पर एक खत्री परिवार में हुआ था, ठीक है। गुरु नानक जी का जन्म एक खत्री परिवार से थे। आगे देखते हैं, वे मूर्ति पूजा, तीर्थ यात्रा और धार्मिक आडंबरों के कट्टर विरोधी थे। तो ये याद रखिएगा जो गुरु ये थे, ठीक है। ये मूर्ति पूजा, तीर्थ यात्रा, धार्मिक आडंबरों के कट्टर विरोधी थे, लेकिन कर्म एवं पुनर्जन्म में विश्वास करते थे। गुरु नानक जी कर्म और पुनर्जन्म में क्या करते थे? विश्वास करते थे। इन्होंने निराकार ईश्वर की कल्पना की, जिसे अकाल पुरुष की संज्ञा दी। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। गुरु नानक जी ने किसकी कल्पना की थी? तो निराकार ईश्वर। सबका अलग अलग पढ़ रहे हैं ना, मैं बोला था आपको तीन चार पॉइंट ही याद करना है आप में, ठीक है। किसका प्रतिपादन किया, किसको मानते थे, तो ये निराकार ईश्वर की, निराकार ईश्वर, ठीक है, निराकार ईश्वर की कल्पना की, जिसे अकाल पुरुष की संज्ञा दी, ठीक है। वे सूफी संत बाबा फरीद से प्रभावित थे। तो मैं बोला था ये भी याद रखना किससे प्रभावित थे, तो गुरु नानक जी सूफी संत थे बाबा फरीद, उनसे प्रभावित थे। उन्होंने शिष्य बनाए जो शिष्य सिख कहलाए। उनका निधन करतारपुर में हुआ था, ठीक है। तो इतना आपको, आ, आपको याद रखना है गुरु नानक जी के बारे में, ठीक है। चलेगा आगे देखते हैं। चैतन्य महाप्रभु मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इससे दबा क्वेश्चन बनता है, इसको भी ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है। चलेगा, चैतन्य का याद रखिएगा, इनका जन्म बंगाल के नवद्वीप नामक स्थान पर हुआ था। तो चैतन्य महाप्रभु जो बोला जाता है, इनका जन्म कहाँ हुआ था? तो बंगाल के थे, याद रखिएगा। सबसे पहले क्वेश्चन तो यही पूछ देता है, चैतन्य महाप्रभु कहाँ, किससे संबंधित है? बंगाल से संबंधित है, बंगाल के थे, ठीक है। बंगाल में कहाँ जन्म हुआ था? नवद्वीप नामक स्थान पर। इनका वास्तविक नाम विशंभर था, याद रखेंगे, चैतन्य का वास्तविक नाम विशंभर था, पर बचपन में इनका नाम निमाई था। शिक्षा पूरी होने के बाद उन्हें विद्यासागर की उपाधि दी गई। इन्होंने कृष्ण को अपना आराध्य माना, ठीक है। तो इनका नाम याद रखिएगा, विद्यासागर की उपाधि इनको दी गई थी चैतन्य महाप्रभु को। तो ये पूछता है विद्यासागर की उपाधि किसे दिया गया, और चार ऑप्शन आपके रहेंगे। तो पहला आएगा चैतन्य महाप्रभु, ठीक है। इन्होंने कृष्ण को अपना आराध्य माना, तो इनके आराध्य कौन थे? श्री कृष्ण जी। इनके प्रयासों से बंगाल और उड़ीसा में वैष्णव धर्म लोकप्रिय हुआ। तो याद रखिएगा, इनके प्रयासों से बंगाल और उड़ीसा में कौन सा धर्म लोकप्रिय हुआ? तो वैष्णव धर्म। चैतन्य महाप्रभु के अनुयायी इन्हें कृष्ण का अवतार मानते थे, तो ये याद रखिएगा। श्री कृष्ण के अवतार किन्हें माना जाता था? तो चैतन्य महाप्रभु को श्री कृष्ण जी का अवतार माना जाता था। उड़ीसा नरेश प्रताप रुद्र गजपति उनके शिष्य थे। इनके शिष्य कौन थे? उड़ीसा के नरेश थे रुद्र गणपति गजपति थे, गजपति है ना, याद रखिएगा, रुद्र गजपति इनके शिष्य थे। चैतन्य महाप्रभु का देहावसान पुरी में हुआ था। चैतन्य महाप्रभु बंगाल के शासक अलाउद्दीन हुसैन शाह के समकालीन थे। इतनी बातें आपको चैतन्य महाप्रभु के बारे में याद रखना है और नोट्स बना के रखना है, ठीक है। मैं बार बार बोल रहा हूँ, नोट्स बना लीजिएगा, अभी समय है, कोई दिक्कत नहीं है, हो जाएगा तैयारी। सीजी टेट की भी तैयारी करें तो भी आप एक बार नोट्स बनाए रहेंगे तो अभी आपका काम आएगा, ठीक है। एक महीने से ऊपर अभी बचा हुआ है, तेईस तारीख को आपका पेपर है, अभी तेईस तारीख आया नहीं इस महीने का, ठीक है। तो अभी आपका नोट्स बन जाएगा और teacher bharti में भी आपका काम आएगा, ठीक है, क्योंकि आगे आपको पढ़ना ही है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं सूरदास जी के बारे में। सूरदास के जी के बारे में भी आपको पूरा याद होना चाहिए, ठीक है।
चौदहवीं शताब्दी। संगीतज्ञ सूरदास का जन्म चौदह सौ अठहत्तर ईस्वी में रुनकता उत्तर प्रदेश गांव में हुआ था। तो ये देख देख ध्यान दीजिएगा, इनका जन्म कब हुआ है? चौदह सौ अठहत्तर ईस्वी में रुनकता उत्तर प्रदेश गांव में हुआ है। इन्हें अकबर का समकालीन माना जाता था। तो ये पूछता है सूरदास किसके समकालीन थे? समकालीन वाला पूछता है भाई, याद रखिएगा, ठीक है। बहुत सारे जिसमें जिसमें समकालीन पूछे उसको हाईलाइट कर लीजिएगा। तीन चार पॉइंट मैं आपको बताते जा रहा हूँ, उसको जब नोट्स बना लेंगे उसका हाईलाइटर रखिएगा, ठीक है। बीस रुपये का एक हाईलाइटर रहता है, उसमें हाईलाइट कर लिया करें जो जो इंपॉर्टेंट रहता है उसमें का, ताकि आप पूरा भी पढ़ने का जो है नोट्स अभी आप एक बार बना लो, फिर बीच में एक बार पूरा पढ़ लिया करो, जब पेपर समय आएगा हाईलाइट हाईलाइट को पढ़ा करो, ठीक है। तो इन्हें अकबर का समकालीन माना जाता था। ये कृष्ण भक्ति धारा के महान कवियों में सर्वोपलित हैं। ये भक्ति काल के सगुण भक्ति शाखा के सर्वश्रेष्ठ कवि थे, याद रखिएगा सगुण भक्ति शाखा। ये जन्मांध थे, मतलब जन्म से अंधे थे। सूरदास जी जन्म से अंधे थे, याद रखिएगा इस बात को, ठीक है। जन्मांध थे तथा इनके गुरु का नाम श्री वल्लभाचार्य था, याद रखेंगे सूरदास जी के गुरु का नाम श्री वल्लभाचार्य था। इनकी प्रमुख रचना साहित्य लहरी है। तो सूरदास जी की प्रमुख रचना क्या है? तो साहित्य लहरी है। इनके जन्म का समय विवादित है। तो सूरदास जी के जन्म का समय विवादित है, याद रखिएगा। भले बोल दें अभी हम लोग यहाँ पढ़ ले चौदह सौ अठहत्तर, लेकिन अलग अलग ग्रंथों में अलग अलग जो भी उल्लेख है वो अलग अलग मिलते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा सूरदास के बारे में इतना क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं। बाकी हम लोग क्वेश्चन तो बैच में कवर करेंगे। मैं बोला था आप लोग को हो सकेगा तो इसका एक टेस्ट भी आपके बैच में डलवाया जाएगा पूरा कंप्लीट, ठीक है। तो आप लोग तैयार करके रहिएगा। और जिन लोग भी बैच से नहीं जुड़े, मैं बार बार बोल रहा हूँ यूट्यूब में देख के आप कंप्लीट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि जितना जरूरी थ्योरी पढ़ना है उतना ही जरूरी उससे रिलेटेड सी जी टेट में कितने नए क्वेश्चन बन सकते हैं, सी जी शिक्षक भर्ती में जितने नए क्वेश्चन बन सकते हैं उस सभी का प्रैक्टिस करना, तभी आपकी तैयारी पूर्ण होती है। आप केवल थ्योरी पढ़ेंगे, बुक पढ़ेंगे, घर में सेल्फ स्टडी करेंगे तो आपको पता ही नहीं चल पाएगा आपकी तैयारी हुई है कि नहीं हुई है, या उस लेवल के आप क्वेश्चन बना पा रहे हैं कि नहीं। इसीलिए आपको बैच ज्वाइन करना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब अगला हमारे कौन है? दादू दयाल जी, ठीक है। इनके बारे में भी आपको चार लाइन बस याद रखना है। इनका जन्म अहमदाबाद में हुआ था, एक जुलाहा परिवार में हुआ था। तो ये पूछ देता है दादू दयाल क्या थे, एक जुलाहा, दर्जी, नाई, ऐसे करके पूछता है। तो दादू दयाल याद रखिएगा जुलाहा परिवार में इनका जन्म हुआ था। वे कबीर के अनुयायी थे, कबीर को मानते थे। इन्होंने ब्रह्म संप्रदाय की स्थापना की थी। ब्रह्म संप्रदाय की स्थापना किसने किए थे? दादू दयाल। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। सुंदर दास, रज्जब और सूरदास इनके शिष्य थे। तो इनके शिष्य कौन कौन थे? दादू दयाल के। सुंदर दास, रज्जब और सूरदास इनके शिष्य थे दादू दयाल के। चलेगा आगे देखते हैं और अन्य कुछ संत देख लेते हैं। भक्ति आंदोलन से संबंधित अन्य प्रमुख संत और कौन कौन है? तुलसीदास, ठीक। तुलसीदास के जी के बारे में भी आपको याद रखना चाहिए, ये भी इसी के अंतर्गत आते हैं, भक्ति आंदोलन के अंतर्गत। इनका जन्म चौदह सौ संतानवे में राजापुर उत्तर प्रदेश रामचरितमानस अवधि लिखा इन्होंने। तो ये जन्म याद रखिएगा राजापुर उत्तर प्रदेश में। इन्होंने क्या लिखा है? रामचरितमानस अवधि भाषा में लिखा हुआ है, सभी को पता होगा तुलसीदास जी ने रामचरितमानस लिखा है, ये याद है, ठीक है। आगे देखते हैं। तुलसीदास राम भक्ति सोलहवीं से सत्रहवीं शताब्दी के समर्थक, जिन्होंने रामचरितमानस, विनय पत्रिका, गीतावली, कवितावली आदि ग्रंथों की रचना की। यहाँ से रचना आपका पूछता है तो रचना इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। जरूरी नहीं कि भक्ति आंदोलन के संतों के बारे में पूछे, उनके संतों के रचनाओं के बारे में भी पूछेगा, तो इसी के अंदर का सिलेबस के अंदर कवर होता है। तो याद रखिएगा इनके प्रमुख कौन कौन है। रामचरितमानस है एक, आपको पता है ये। दूसरा विनय पत्रिका है, याद रखिए कई बार पूछा है, व्यापम का फेवरेट क्वेश्चन है। विनय पत्रिका किसकी रचना है, लिख के ले लीजिएगा, आप क्वेश्चन सॉल्व किया होगा प्रीवियस ईयर में आपको मिलते जाएंगे ये सब। विनय पत्रिका पूछा गया क्वेश्चन बार बार पूछता है। विनय पत्रिका किसकी रचना है, तो याद रखिएगा तुलसीदास जी का। गीतावली हो गया, कवितावली, तो ये चारों याद रखिएगा, रामचरितमानस, विनय पत्रिका, गीतावली, कवितावली, ठीक है। वे हुमायूं और अकबर के समकालीन थे, तो ये कौन से भक्ति आंदोलन के संत हैं जो हुमायूं और अकबर दोनों के समकालीन थे, याद रखिएगा तुलसीदास जी। परंतु अकबर के समय के साहित्य में तुलसीदास का और तुलसीदास रचित साहित्य में अकबर का कोई उल्लेख नहीं है। देखिए ऐसा तो मिलता है इतिहास में कि हुमायूं अकबर दोनों के समकालीन, लेकिन ना अकबर के जितने भी रचनाएं हैं उनके दरबारी कवियों ने उसमें तुलसीदास का कोई उल्लेख नहीं है, ना तुलसीदास के जितने रचनाएं उसमें अकबर का उल्लेख नहीं है, ठीक है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। आगे देखते हैं नामदेव। नामदेव के बारे में तो पढ़े हैं हम लोग, ठीक है, ये पढ़ चुके हैं ना डिटेल में। तेरह सौ छब्बीस ईस्वी में महाराष्ट्र में वारकरी संप्रदाय के थे या नामदेव, बताया था आपको। मीराबाई मेवाड़ के राजा भोज की पत्नी थी, ठीक है, ये मीरा कौन थी याद रखिए, मेवाड़ के राजा थे, भोज की पत्नी और रैदास की शिष्य थी। कृष्ण भक्ति से संबंधित है मीराबाई। फिर दादू दयाल पढ़, दादू ये खाली दादू दयाल, ठीक है, वही दादू दयाल पढ़े, धुनिया थे, मतलब किस जाति के थे, दादू दयाल धुनिया जाति के थे। रैदास कौन थे, ये हरिजन थे। धन्ना जाट थे, ठीक है, इनकी जाति पूछेगा, पूछता है, यहाँ से क्वेश्चन बनता है, उन्हीं चीज़ों को मैं यहाँ लिया हूँ, बाकी एक्स्ट्रा पढ़ने की जरूरत नहीं। पूछ देता है धन्ना निम्न से संबंधित है, जात, हरिजन, धुलिया, नाई, तो आपको लगाना पड़ेगा जात, तो याद रखिए बस इतना ही इसमें याद रखना है तीन चार नामों को। दादू दयाल आपको धुनिया जाति के थे, रैदास आपके हरिजन जाति के थे, धन्ना आपके जाट जाति के थे, सेना आपके नाई थे, पीपा आपके राजपूत थे, ठीक है। चलेगा आगे देखते हैं। इन सभी ने समाज में फैली सामाजिक और धार्मिक कुरीतियों का खुलकर विरोध किया। सभी गुरु रामानंद के शिष्य थे और कबीर के समकालीन थे, ठीक। आगे देखिए तुकाराम, ये वारकरी पंथ के संबंधित है, ये भी याद रखिएगा तुकाराम को वारकरी पंथ से, ठीक। अब मेन एक बार रिवाइज कर लेते हैं भक्ति आंदोलन के जितने भी संतों के बारे में हम लोग ने पढ़ा है वो आपको याद हुए हैं कि नहीं, या टेबल फॉर्म में आपने नोट्स बना लीजिएगा ऐसी ही, ताकि लास्ट में आपका एक बार रिवीजन हो जाए और जो नए हों वो इसमें कवर हो जाए, ठीक है। शीश संप्रदाय मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको एकदम ध्यान से देखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन आपके कवर होंगे।
चलेगा, तो याद रखिएगा सिर्फ श्री संप्रदाय है, ठीक है। श्री संप्रदाय इसकी स्थापना किसने की थी, मतलब संस्थापक कौन थे, तो रामानुजाचार्य। तो याद रखिएगा, चाहे ये पूछे चाहे ये पूछे, रामानुजाचार्य ने किस पंथ या संप्रदाय की स्थापना की थी, तो श्री संप्रदाय याद रखिएगा। या पूछ सकता है श्री संप्रदाय की स्थापना किसने, किस भक्ति आंदोलन संत ने किया था, तो रामानुजाचार्य ने। ऐसे आपको याद रखना है, ठीक है। अगला देखते हैं ब्रह्म संप्रदाय। ब्रह्म संप्रदाय में माधवाचार्य आपका नाम याद रखना है। ब्रह्म संप्रदाय की स्थापना किसने किया था, तो माधवाचार्य ने। तीसरा हरि कीर्तन मंडली, इसकी स्थापना किसने किया है, तो चैतन्य ने। तो हरि कीर्तन मंडली की स्थापना किसने किया है, तो चैतन्य ने किया है। अगला है रुद्र संप्रदाय। रुद्र संप्रदाय की स्थापना किसने किया है, तो वल्लभाचार्य ने। याद रखिएगा रुद्र संप्रदाय की स्थापना किसने किया है, तो वल्लभाचार्य ने। आगे है रोशनिया आंदोलन, ठीक है, ये है मियाँ वाजिद अंसारी। याद रखिएगा रोशनिया आंदोलन के संस्थापक कौन है, मियाँ वाजिद अंसारी। फिर छठवां आपका सनक संप्रदाय। सनक संप्रदाय किसका था, तो निम्बार्काचार्य का। तो छह पहले याद कर लीजिए। श्री संप्रदाय किसका है, रामानुजाचार्य का। ब्रह्म संप्रदाय किसका है, माधवाचार्य का। हरि कीर्तन मंडली किसका है, चैतन्य का। और रुद्र संप्रदाय किसका है, वल्लभाचार्य का। पांचवा आपका रोशनिया आंदोलन किसने, मियाँ वाजिद अंसारी। और छठवां आपका सनक संप्रदाय किसका है, तो वो निम्बार्काचार्य का। ये छह आपको याद करना है पहले। फिर आगे देखते हैं, फिर अगला छह याद कर लेते हैं। जो इंपॉर्टेंट वही चीज़ मैं आपको करा रहा हूँ, तो इसको एकदम अच्छे से टेबल फॉर्म में बना के याद कर लीजिएगा। अगला है पुष्टि मार्ग। पुष्टि मार्ग के कौन है, तो वल्लभाचार्य है, याद रखिएगा पुष्टि मार्ग के, ठीक है। फिर है ऋषि संप्रदाय, ये है शेख न-, नरुद्दीन ऋषि, ठीक है। अगला है धारकरी संप्रदाय। धारकरी संप्रदाय के कौन है, तो तुकाराम है, याद रखिएगा। धारकरी संप्रदाय के कौन है, तुकाराम। फिर है दसवां हमारे धर्मदासी, ये कबीरदास जी की है। स्मृति संप्रदाय, इसकी स्थापना शंकराचार्य ने किया था, तो ये पूछता है कई बार स्मृति संप्रदाय शंकराचार्य, क्योंकि आपको पता है कि जो भक्ति आंदोलन की शुरुआत दक्षिण भारत में शंकराचार्य के द्वारा ही किया गया था, ठीक है। सनातनी, अ, संप्रदाय की स्थापना जगजीवन, ये भी पूछा गया है। फिर अगला है दासकुट संप्रदाय, ये पु-, अ, पुरंदर दास थे, इन्होंने किया है दासकुट संप्रदाय की स्थापना, ठीक है। फिर अगला है लाल पंथ, ये लाल पंथ है संत लाल दास जी। फिर पंद्रह है महानुभाव पंथ, ये गोविंद प्रभु, तो ये पंद्रह हो गए, तो ये सभी याद कर लीजिएगा, नोट्स बना लीजिएगा। पुष्टि मार्ग कौन है, वल्लभाचार्य है। ऋषि संप्रदाय कौन है, शेख नरुद्दीन ऋषि है। धारकरी संप्रदाय कौन है, तुकाराम जी है। धर्मदासी कौन है, कबीरदास जी है। स्मृति संप्रदाय कौन है, तो शंकर, अ, शंकराचार्य जी हैं। सतनामी संप्रदाय है, स-, अ, ठीक है, ये सतनामी याद रखेगा, सतनामी संप्रदाय है, जगजीवन है। सनातनी बोल रहे तो सतनामी ध्यान दीजिएगा, बारह नंबर सतनामी संप्रदाय जगजीवन ने इनकी स्थापना की थी। दासकुट संप्रदाय पुरंदर दास, लाल पंथ का है संत लाल दास, महानुभाव पंथ का है गोविंद प्रभु। पंद्रह हो गए। आगे देखते हैं, अगला देखेंगे पंद्रह से आप तेईस तक याद करना है। फिर सोलह नंबर में है हरियाली संप्रदाय, ये कौन है, माधवाचार्य हैं, ठीक है।
आगे देखेंगे हरियाली संप्रदाय। हरियाली संप्रदाय के माधवाचार्य, महापुरुषी संप्रदाय के शंकर देव, सिख संप्रदाय के हैं गुरु नानक जी और विश्नोई संप्रदाय के हैं जयनाथ जी, रामवत संप्रदाय के हैं रामानंद जी, सुखी संप्रदाय के स्वामी हरिदास जी, दादूपंथ के दादू दयाल जी, निपथ आंदोलन के दादू दयाल जी। दादू दयाल के दो याद रखना है, दादूपंथ और निपथ आंदोलन, ये दोनों की स्थापना किसने? दादू दयाल ने किया, दादूपंथ निपथ आंदोलन। रामानंद के याद रखना है रामवत संप्रदाय, हरिस्वामी के याद रखना है सुखी संप्रदाय, जयनाथ के याद रखना है विश्नोई संप्रदाय, गुरु नानक जी का सिख संप्रदाय सभी को पता है, माधवाचार्य का हरियाली संप्रदाय। ये तेईस है, आपको बहुत अच्छे से याद होने चाहिए। तो चलेगा, ये याद कर लिए, तेईस आपको पूरे टेबल के फॉर्म में इसी फॉर्मेट में आपको याद होने चाहिए, ठीक है। ये हमारे प्रमुख थे जो भक्ति आंदोलन के संप्रदाय, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे देखेंगे। अब प्रमुख दर्शन और उनके प्रतिपादन जितने पढ़े उसको एक बार रिवाइज कर लेते हैं अच्छे से टेबल फॉर्म में, ताकि आपका बहुत कंट्रास्ट हो जाए। तो ये लास्ट वाला आपके लिए रामबाण है, इसको अच्छे से याद करिए। देखिए शंकराचार्य जी का संप्रदाय क्या स्मृति संप्रदाय, दर्शन क्या है द्वैतवाद है, उपासना निर्गुण, मार्ग कौन सा ज्ञान मार्ग, ठीक है, तो इसको याद रखिएगा। संप्रदाय कौन सा शंकराचार्य का स्मृति है, दर्शन आपका द्वैतवाद है, उपासना निर्गुण ब्रह्म की उपासना करते थे, मार्ग कौन सा था ज्ञान मार्ग था। दूसरा रामानुजाचार्य का, इनका संप्रदाय कौन है श्री संप्रदाय, दर्शन क्या विशिष्ट द्वैतवाद, उपासना सगुण भक्ति के, और मार्ग क्या था भक्ति मार्ग। तो इन दोनों का पहले याद कर लीजिएगा, शंकराचार्य और रामानुजाचार्य, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, नोट्स बना लीजिए। आगे देखते हैं और किसका पढ़े, निम्बार्काचार्य का पढ़े थे, ये कौन से संप्रदाय थे से थे, सनक संप्रदाय से थे। अगला पढ़े थे द्वैत द्वैतावाद, ठीक है, ये किसके बोला था नींबू को दो बार निचोड़ते तो द्वैत द्वैतवाद दो बार है ना, द्वैता द्वैतवाद, ठीक है। सगुण भक्ति के उपासना थे और मार्ग कौन सा भक्ति मार्ग था। माधवाचार्य का आपको बताया था ब्रह्म संप्रदाय, ठीक है, ब्रह्म संप्रदाय या द्वैतवाद, इसका याद रखें, दर्शन, उपासना सगुण और मार्ग आपका भक्ति मार्ग, यही चारों चीज़ों आपको याद होना चाहिए सबकी, ठीक है। वल्लभाचार्य का क्या था रुद्र संप्रदाय, दर्शन क्या था शुद्ध द्वैतवाद, याद रखिएगा वल्लभाचार्य का शुद्ध द्वैतवाद आता है ना, सगुण उपासना थे, सगुण ईश्वर की उपासना करते थे, मार्ग क्या था भक्ति मार्ग। तो ये आपके पांचों बहुत अच्छे से आपको याद होने चाहिए, ठीक है, इन्हीं से क्वेश्चन आपके बनते हैं, ठीक है। अब कल करेंगे इसको सूफी आंदोलन, पूरा भक्ति आंदोलन हम लोग ने खत्म कर लिया भक्ति के अंदर आंदोलन के अंतर्गत, और हमारे सिलेबस में दो चीज़ दिया है ना, भक्ति आंदोलन खत्म कर लिया, इतना ही पढ़ना, बाकी क्वेश्चन के थ्रू मैं कवर करा दूंगा, ठीक है। आ, दोनों का एक साथ एक टेस्ट करवा दूंगा ताकि भक्ति आंदोलन सूफी आंदोलन जितने भी क्वेश्चन बने वो कंप्लीट हो जाए। भक्ति आंदोलन हम लोग ने कंप्लीट कर लिया, कल एक क्लास और लगेगा, सूफी आंदोलन का पूरा निपटा देंगे, ठीक है। लगभग आपका सत्ताईस अट्ठाईस आधा घंटा हो गया है, इससे ज़्यादा थोड़ा सा लिमिट रहता है क्लास बनाने का, हम लोग नहीं बना पाते इसमें, ठीक है।
और टेस्ट भी आपका है अभी, ध्यान दीजिएगा, सभी लोग टेस्ट दिला लीजिएगा। और जिन लोग भी रजिस्ट्रेशन नहीं करा करा लीजिएगा ताकि आपका हर चीज़ का प्रैक्टिस होते रहे। नोट्स ज़रूर बनाइएगा, जितना भी कल हुआ था आज हुआ था, दो क्लास आपका भक्ति आंदोलन का हो गया, एक क्लास बस और होगा सूफी आंदोलन का, फिर अगला टॉपिक हम लोग स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो नोट्स बना लीजिएगा, ये पूरा टेबल आपको फॉर्म में ही टेबल बनाना है आपको, यहाँ तक के पूरे नोट्स आपके कंप्लीट होने चाहिए। कल हम लोग स्टार्ट करेंगे सूफी आंदोलन, इनके बारे में पूरा पढ़ेंगे, पूरे एक एक जैसे पढ़े थे उसको कल पूरा कंप्लीट करने की कोशिश करूँगा। ज़्यादा नहीं, सूफी आंदोलन में कम है, थोड़ा सा बस है, ठीक है। कल की क्लास सूफी आंदोलन खत्म हो जाएगा, फिर अगला टॉपिक क्या लेना है उसको देखते हैं, या साइंस का क्लास स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। तो चलिए मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के ऑल the best. अच्छे से तैयारी कीजिए और टेस्ट दिलाइए, और डेली आप लोग जो भी पढ़ते हो उसका प्रैक्टिस ज़रूर कीजिएगा। मैं बार बार बोल रहा हूँ, कहीं से पैड क्लास लिए हैं बहुत अच्छी बात है, पैड क्लास देखिए, लेकिन उसको चेक कर लीजिए समय रहते हैं कि आप जो पढ़ रहे हो वो छत्तीसगढ़ शिक्षक भर्ती लेवल के लिए इंपॉर्टेंट है कि नहीं, उससे क्वेश्चन बन रहा है कि नहीं, ठीक है। चलेगा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक ऑल the best. Share कीजिए, दबा के लोगों को जोड़िए, छत्तीसगढ़ सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म बनाइए ताकि हम लोग वो हर चीज़ आपको प्रोवाइड कर सकें जो जिसकी कल्पना भी आप लोगों ने नहीं की होगी, ठीक है। कि एक साल लगेगा तो एक साल तक हम आपका एक भी दिन वेस्ट ना होने देंगे, कंटिन्यूटी आपका तैयारी करेंगे, चाहे हमको अब घर से पैसा लगाना पड़ जाए, क्योंकि आपको पता है पंद्रह बीस लोगों की टीम लगती है सब चीज़ जो मैनेज करने के लिए, ठीक है। चलेगा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, स्टेटस में ज़रूर शेयर कीजिए इसको।